तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है। Can you name the two organelles we have studied that contain their own genetic material. तो हमें यहाँ पे दो ऑर्गेनेल्स के नाम लेने जो कि यहाँ पे क्या होते हैं, सेल बॉडी के अंदर होते हैं, उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, ऑर्गेनेल्स बोलते हैं, जिसके यहाँ पे खुद के जेनेटिक material होते हैं। तो एक तो हम यहाँ पे प्लांट की बात कर लेंगे और एक हम यहाँ पे किसकी बात कर लेंगे, एनिमल सेल की बात कर लेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे एनिमल सेल की बात करूँ तो वो हमारा आंसर आएगा माइटोकॉन्ड्रिया, या बहुत से बोलते हैं मीटोकॉन्ड्रिया। यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन पे मत जाना, स्पेलिंग दोनों की सेम ही होती है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, एक तरह का power house of the cell भी बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, एनर्जी बनती है। एनर्जी कैसे बनती है, तो यहाँ पे क्या करता है, ऑक्सीजन को लेके यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट को ऑक्सीडाइज करता है, किसमें, carbon dioxide and water vapour में, मतलब दोनों को यहाँ पे गैस में क्या करता है, ऑक्सीडाइज करता है। इस ऑक्सीडेशन की वजह से यहाँ पे एक एनर्जी बनती है जिसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, एटीपी। क्या बोलते हैं हम यहाँ पे इसको, एटीपी। और एटीपी की जो यहाँ पे फुल फॉर्म होती है वो हमारे यहाँ पे क्या होती है, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। तो ये हमारे यहाँ पे क्या करता है, एक तरह की एनर्जी रिलीज करता है जिसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, एटीपी बोलते हैं। और एटीपी को हम यहाँ पे एक तरह से एनर्जी कैरियर या एनर्जी करेंसी भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमें बताना था, यहाँ पे इतनी डिस्कस चीज़ें नहीं करनी थी, हमें यहाँ पे सिंपल बताना था कि इसमें जेनेटिक material होता है कि नहीं होता। तो जेनेटिक material इसमें होता है, क्योंकि जो यहाँ पे एटीपी होता है वो यहाँ पे क्या करता है, केमिकल कंपाउंड को सिंथेसिस करता है। क्या करता है यहाँ पे, केमिकल कंपाउंड को सिंथेसिस करता है, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या बनता है, डीएनए एंड सेकंड बनता है यहाँ पे आरएनए। तो डीएनए का यहाँ पे क्या होता है, रेप्लिकेशन होता है। रेप्लिकेशन मतलब यहाँ पे क्या होता है, डीएनए एक तरह का अपने आप को प्रोड्यूस करता है, डबल करता है, यहाँ पे रिप्रोड्यूसिंग करता है। और जो हमारे यहाँ पे डीएनए की फुल फॉर्म होती है उसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक राइबोन्यूक्लिक एसिड। और आरएनए का तो आपको पता ही होगा, इसको हम यहाँ पे राइबोन्यूक्लिक एसिड बोलते हैं। तो इसका मतलब इसमें ये दोनों हमारे यहाँ पे क्या हो जाएंगे, जेनेटिक material हो जाएंगे। ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, जेनेटिक material हो जाएगा। एग्जैक्टली बी में हमारा यहाँ पे क्या होगा, इसमें हम यहाँ पे एक प्लांट ऑर्गेनेल्स ले लेते हैं जिसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, प्लास्टिड्स भी बोलते हैं। इसमें हमारे यहाँ पे क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। और इसमें हमारे यहाँ पे दो तरह के यहाँ पे डिस्टिंक्ट रीजन होते हैं, दो अलग-अलग तरह के रीजन होते हैं। पहला हमारे यहाँ पे ग्रैना होता है एंड दूसरा हमारे यहाँ पे क्या होता है, स्ट्रोमा होता है। क्या होता है हमारे यहाँ पे, स्ट्रोमा। तो ग्रैना में हमारे यहाँ पे क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ molecules of chlorophyll, molecules of क्लोरोफिल। और जो हमारे यहाँ पे स्ट्रोमा होता है, इसमें हमारे यहाँ पे क्या होता है, वैरायटी ऑफ बहुत सारी चीज़ें कंटेन करता है स्ट्रोमा भी, फोटोसिंथेटिक के enzymes, starch grains and DNA and ribosomes. तो इसमें भी हमारे यहाँ पे क्या होता है, डीएनए कंटेन होता है, जो कि हमारे यहाँ पे क्या होता है, जेनेटिक material होता है। और यहाँ पे क्या होता है, photosynthetic enzymes and starch grain, ये भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन आता है एक नंबर पे, तो आप सिंपल यहाँ पे लिखोगे माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट। अगर थोड़ा और यहाँ पे नंबर में आता है तो आप माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट को यहाँ पे थोड़ा डिस्कस कर सकते हैं। तो होप आपको ये वाला आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।